जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि London Marathon की जो female category only women's run, तो थोड़ी सी टेक्निकल इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा सो that आप एथलेटिक्स से और ज़्यादा फेमिलियर हो जाएं। तो जो वुमेंस का रिकॉर्ड होता है स्पेशली रोड रनिंग में, वो दो टाइप का होता है। एक होता है मिक्स्ड, जहाँ पर लड़के उन्हें पेस कर रहे हों, और एक होता है ओनली वुमेंस। तो जो London Marathon है वो ओनली वुमेंस होती है, मतलब कि यहाँ पर जो मेल है वो वुमेंस को पेस नहीं कर सकते। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कल हुई London Marathon में Sifan Hassan, जो कि नीदरलैंड, जिसे हम पहले हॉलैंड कहते थे, उसको रिप्रेजेंट करती हैं, उन्होंने दो घंटे 18 मिनट 33 सेकंड के साथ London Marathon जीत ली, जो कि एक नेशनल रिकॉर्ड है नीदरलैंड या हॉलैंड कह सकते हैं। अब सबसे मोटिवेशन वाली जो बातें हैं वो मैं शेयर करूंगा। रेस आप सभी ने देखी है, मैंने भी देखी है। तो जैसा कि हम सबको पता है 21 तारीख को ईद थी और उससे एक महीने पहले तक रोज़े चले थे, जिसे कि रमदान कहा जाता है इंग्लिश में। Sifan Hassan ने अपने इंटरव्यू में रेस से पहले कहा कि हे भगवान, अल्लाह या गॉड, जो वर्ड उन्होंने यूज़ किया इंग्लिश में है, कि मैंने क्या गलती कर दी कि मैंने मैराथन में एंट्री कर ली। और मैराथन को लेकर वो बहुत डरी हुई थी, लेकिन उनकी ट्रेनिंग इतनी ज़बरदस्त रही, इतनी ज़बरदस्त रही कि जो रिकॉर्ड उन्होंने किया उसको देख के हमें पता चलता है। अब एक महीने तक उन्होंने रमज़ान में ट्रेनिंग करी है, यानी कि रमज़ान में ट्रेनिंग करी है। और अगर आप लोग रमज़ान जानते हो तो सुबह से लेकर शाम तक खाना पानी तो छोड़िए, जो आपके जीभ में बन रही लार है आप उसको भी नहीं घूट सकते। इकतालीस किलोमीटर लॉन्ग रन करी और उन्होंने कहा कि जब शाम को मैं रोज़ा इख्तियार करती थी, यानी कि शाम की अजान के बाद जब मैं रोज़ा खोलती थी तब मैं पानी पीती थी। तो सीखने वाली चीज़ ये है कि एक लड़की एक महीने, जस्ट London Marathon हमारी कल हुई है, उससे एक महीने पहले तक बगैर कुछ खाए पिए पूरी ट्रेनिंग करती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट सीखने के लिए है आप लोगों के लिए कि आप भी ये कर सकते हैं। और उसके बाद जब वो बकिंघम पैलेस, जैसा कि मैंने कई बार कहा है, बकिंघम पैलेस वो पैलेस है जहाँ पर क्वीन, लंदन की क्वीन रहती हैं। जब वो वहाँ पहुँचती हैं, सबसे ज़्यादा मिस्टेक रनर्स करते हैं कि अगर आपने 300 मीटर के लिए अगर Sifan Hassan को छोड़ दिया तो फिर पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। और उसके बाद Sifan Hassan ने जो गियर लगाया, शायद वो गियर किसी के पास अवेलेबल ही नहीं है, या फिर मैं कह सकता हूँ कि शायद होता ही नहीं है। और इसके बाद सिफान ने जो किया वो एक हिस्ट्री थी। और रेस जीतने के बाद उन्होंने कहा, ओ my God, I can't believe it. तो प्लीज़ कंडीशन कितनी भी हार्ड हो, Sifan Hassan से सीखिए, ओलंपिक चैंपियन।